टेक्नीशियन का फॉर्म आने के बाद बहुत लोग ग्रुप में पूछ रहे हैं कि भैया किस जोन से फॉर्म फिलअप करें ताकि सिलेक्शन मेरा हो जाए। और मैं आपको बिल्कुल सटीक बताऊंगा बाबू, जितना भी पिछला रेलवे का फॉर्म निकला है वहां पर कहां कंपटीशन ज्यादा रहता है, कट ऑफ कितना जाता है, उस आधार पर बाबू इस बार इस जोन से फॉर्म फिलअप करो, मेहनत करो, रिजल्ट आपके घर में होगा। लेकिन एक कंडीशन है, अगर आपके दिमाग में ये चीज नहीं है ना भैया इस बार ना जोन मैटर नहीं करता है, हमें बस ये जोन बता दो कि इस जोन से फॉर्म फिलअप करो, मेहनत करो, रिजल्ट हो जाएगा। ठीक है, हमें बस चाहिए सिलेक्शन, जोन कोई कोई सा भी हो। अगर ये चीज दिमाग में है तो बिल्कुल बाबू आपको एक दो जोन ऐसा जरूर बताऊंगा जहां से आप मेहनत करके रिजल्ट निकाल सकते हो। कंपटीशन कम है पिछला जितना भी फॉर्म गिरा है उसके आधार पर। लेकिन उसके पहले ना एक दो बात मेरा सुन लेना, गुस्सा से ही क्यों सही, क्योंकि बाबू आपको पता है ना ईमानदारी से मेहनत करते हैं, ग्रुप में भी दिन रात पढ़े हुए हैं, हर हफ्ते का टारगेट दे रहे हैं बाबू इतना पढ़ो, ऐसे पढ़ो, महीने से एक एग्जाम से एक महीना पहले सिलेबस कंप्लीट करो, वो क्वेश्चन करो बाबू जिस पर मेरिट बनेगा। दिन रात पागल की तरह पढ़ा रहे हैं। और यूट्यूब में भी बाबू क्वेश्चन कौन करा रहे हैं, वो क्वेश्चन नहीं जो भीड़ पसंद कर रहा है, हम वो क्वेश्चन करवा रहे हैं जहां पर एग्जाम के दिन सिलेक्शन वाले बच्चों के बीच लड़ाई होगा। क्योंकि मुझे पता है अगर हम भी वो क्वेश्चन करवाएंगे आसान आसान कैलेंडर, क्लॉक, डायरेक्शन, मैथ का आसान क्वेश्चन ना, तो बहुत लोग देखेगा और मजा लेगा। लेकिन अगर बाबू शोरूम में जाते हो तो आपको दिखता है मस्त मस्त चीज, पसंद आता है। अगर शोरूम में अजीब अजीब चीज देखेगा तो पसंद नहीं आएगा। तो बाबू ईमानदारी से आपको मैं चाहता हूं दस ही बच्चा देखे, लेकिन सही जगह सही चीज मेहनती बच्चों के बीच में कंटेंट पहुंचाए 18-22 के तरफ इस बार भी। तो एक दो बात मेरा सुन लेना भाई, बर्दाश्त कर कर, और सच्चाई बोलूंगा, मानते हैं सच्चाई कड़वा होता है, लेकिन क्या करिएगा, सच्चाई को तो अपनाना पड़ेगा ना, मुंह तो नहीं मोड़ सकते ना। अब सुनना मेरा बात, जो भी फॉर्म फिलअप करने जाएगा साइबर कैफे में या घर से, जब भी फॉर्म डालोगे भरोगे, अपने दिमाग में एक बात घुरना चाहिए, इस बार का सिलेबस आसान हो गया है। पहला बात एकदम घूमना चाहिए। जो मेरा कंपटीशन होगा वो होगा कितने परसेंट बच्चों से, तो 95% बच्चे तो बाबू बस फॉर्म डाल देते हैं, बस डाल देते हैं, बस इस यूट्यूब पे उस यूट्यूब पे, बस आज पढ़े कल नहीं पढ़े, फिर 10 दिन पढ़ लिए, ऐसे करने वाले बच्चों की संख्या 95% है भैया। वो कंपटीशन आपका ऐसे ही खत्म हो जाता है। ठीक है, जो लड़ाई है बाबू वो 5% बच्चों में रह जाएगा। मेरा गला फंस रहा है, लेकिन एक बात याद रखिएगा, वो पांच परसेंट बच्चों से लड़कर सिलेक्शन हो सकता है। जब भी फॉर्म डालना सोचना, उस पांच परसेंट में भी दो परसेंट बच्चा वो रहने वाला है जो ऑलरेडी रेलवे का नौकरी निकालकर ज्वाइनिंग में काम कर रहा है। ऐसे बहुत सारे बच्चे जिनका जोन पटना, पटना में घर है, लेकिन SAFE ZONE के चक्कर में चेन्नई बेंगलोर डाल दिए थे, उनका पोस्टिंग बेंगलोर में है। तो इस बार वो फिर फॉर्म डालेंगे अपने जोन से, ताकि इस बार वो अपने जोन में उनको नौकरी मिल जाए। तो दो परसेंट बच्चे वो भी होंगे पांच परसेंट में। तो मेरा लड़ाई भैया अंत में उतने परसेंट बच्चों से है। इसका मतलब भैया पांच सौ रुपए का जो फॉर्म फिलअप कर रहे हैं ना, तो हमको मेहनत किस लेवल का करना है, किन बच्चों से लड़ाई है, हमको कितना तक पहुंचना है, ये सब चीज दिमाग में बाबू रखना। वरना पांच सौ रुपए का ना घर में मिठाई खरीद कर सबको खिला दोगे ना, बहुत खुश होगा, बहुत खुश होगा बाबू। वरना नहीं, आपको लगता है नहीं भैया हम ये पांच परसेंट बच्चों को हराने के लिए वो मेहनत में करने के लिए तैयार है भैया, तो बाबू जान लगाना। ये चीज मेरा समझना, मैं क्या बता रहा हूं आप सभी को। और याद रखना, एक बच्चा सुबह मैसेज किया कि भैया रीजनिंग का बहुत सारा टॉपिक तो फ्री में पड़ा है भैया, बाकी चैनल चैनल वाला दिया है। हम बोले एक बार पीडीएफ सेंड करना, पीडीएफ सेंड किया ना रीजनिंग का, बोला सर सब फ्री पढ़ा है। हम देखे calendar, clock, dice, direction, blood relation, हम बोले ये सब टॉपिक बाबू ना दिन रात भारत के कोचिंग सेंटर में सुबह शाम चल रहा है, दिन रात। लेकिन आपको पता है इस पर रिजल्ट बाबू नहीं बनता है। हकीकत, ये जमीनी हकीकत बता रहा हूं। आप पेपर खोलकर देखना कोई भी एग्जाम का, आपको बुरा लगेगा, आप बोलोगे भैया हम भी तो यही पढ़ रहे हैं, तो आपको बुरा लगेगा। लेकिन जब पेपर खोलोगे ना भाई, तो आप देखोगे भैया कि भैया 25-26 क्वेश्चन में रीजनिंग में या 25 क्वेश्चन में 18-19 क्वेश्चन तो भैया सब मार दे रहा है, बाकी का 6 7 10 क्वेश्चन में लड़ाई है। और ये 5% बच्चे जो है ये क्वेश्चन करते हैं। तो हमको ये क्वेश्चन करना है स्टेटमेंट वाला मैथ में वो टॉपिक, ठीक है। तो ये सब चीज दिमाग में रखना फॉर्म फिलअप करते वक्त। कितना का तैयारी करना है 100 में बाबू, दिमाग में 100 में तैयारी, तो 100 में तैयारी भैया 75 का करना है, हाँ या ना, इसके प्लस ही करना है तैयारी भैया। इसके अगर दिमाग में चल रहा है 40 45 50, तो फॉर्म मत फिलअप करना, क्योंकि बाबू देखो बाबू हम तो कुछ है नहीं आपका फैसला करने वाले जिंदगी का, बस हकीकत बता रहे हैं।
अब हकीकत जो है बाबू कड़वा भी हो सकता है। अब सुनो बाबू किस जोन से फॉर्म फिलअप करना है, सुनना। आपका जो बाबू फॉर्म है, जो फॉर्म निकला है टेक्नीशियन वाला, उसमें 8000 भर्ती जो है किसका है, आईटीआई वाला का। लड़ाई बाबू इसी में मेन लड़ाई है। अब जितने भी फॉर्म डाले गए एएलपी में, ग्रुप डी में 22 वाला, 18 में एएलपी वाला, जितना भी फॉर्म डाला गया, आप देखोगे तीन चार जोन ना बहुत सेव होता है। जैसे आपका भुवनेश्वर जोन, तो भुवनेश्वर में बाबू वैकेंसीज इस बार कम है, आप देखोगे डाटा कम है। और कौन सा जोन होता है, तो आप देखोगे बाबू अहमदाबाद, ये जोन थोड़ा ठीक ठाक है। उसके बाद देखोगे गुवाहाटी, बड़ा सेफ जोन है, ये भी बहुत सेफ जोन है। या देखोगे बाबू आप सभी क्या, जम्मू कश्मीर, सिलीगुड़ी, तो सिलीगुड़ी में तो वैकेंसीज है ही नहीं, तो यहां फॉर्म डाले कि नहीं डाले रिस्क है बाबू, वैकेंसीज नहीं है। तो सेफ जोन में देखोगे ना बाबू, तीन जोन मुझे लगता है बड़ा सेफ है। कौन कौन सा, एक तो आप अहमदाबाद में डाल सकते हो, क्योंकि यहां पर जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है बाबू वो कितना है, 337 है। अहमदाबाद आप चूज कर सकते हो अगर दिमाग में चल रहा है कि भैया जोन को जोन को सा, जोन कोई सा भी हो, नौकरी से मतलब है, तो पहला तो बाबू आप अहमदाबाद डाल सकते हैं। और इससे भी पहले इससे भी पहले आप डाल सकते हो बाबू इस बार आरआरबी गुवाहाटी में। ये एक सुरक्षित जोन माना जाता है और वैकेंसीज भी इस बार यहां पर ठीक है। टोटल 246 वैकेंसीज है। बाकी जोन कंपेयर करोगे ना टफ जोन को, उसके मुकाबला में काफी ज्यादा वैकेंसीज है गुवाहाटी में। और आपको पता है 18 वाला आप सभी रिजल्ट उठाओ, एनटीपीसी उठाओ, ग्रुप डी उठाओ 22 वाला, कम कट ऑफ जाता है और वैकेंसीज बाकी जोन के मुकाबले में ज्यादा है। तो एक तो आपका गुवाहाटी से आप डाल सकते हो, अहमदाबाद से डाल सकते हो, और जम्मू श्रीनगर ये भी आप डाल सकते हो। अब बहुत लोग जाना नहीं चाहेगा यहां पर, लेकिन मैंने पहले ही बोला बाबू, अगर आपको नौकरी से मतलब है भैया, जोन से मतलब नहीं है कि भैया हमको अपने घर में ही नौकरी चाहिए, तब तो बाबू तैयारी करना है, लड़ना है बाबू सबसे। और एक बात, एक जम्मू कश्मीर जो जोन है बाबू, ये तीन जोन जोन ऐसा है ना जिससे आप फॉर्म डाल सकते हो। ये तीन जोन बाबू ऐसा है, बिलासपुर बाबू वैकेंसी ज्यादा है, आरआरबी मुंबई वैकेंसी ज्यादा है, मुंबई जोन में ज्यादा वैकेंसीज है, बिलासपुर में ज्यादा है, लेकिन यहां पर कंपटीशन बहुत टफ रहेगा इन जोन के मुकाबले में। जब तुलना करोगे वैकेंसीज से तो यहां ठीक ठाक है, कंपटीशन कम है। अब आगे क्या होगा पता नहीं, लेकिन ये तीन जोन जो है मेरे नजर में सुरक्षित SAFE ZONE है बाबू, ठीक है। बाकी और एक बात, एएलपी वाला बाबू जोन, एएलपी तो वो तो ग्रुप फुल हो गया है। एक और ग्रुप आप सभी का आज ही दोपहर में बना है, जो भी बाबू ये कोर्स लिए हो एप्लीकेशन पर ना, प्राइवेट ग्रुप का लिंक एक और एक्टिव किए हैं हम, ठीक है, टेलीग्राम वाला, जुड़ जाना, कोई नहीं कर रहा है कोर्स देकर, कोर्स नहीं है 199 में कोई क्या देगा, एक सौ निन्यानवे में आप बोलोगे रीजनिंग तो भैया सब पढ़ा रहा है, रीजनिंग है बाबू पता है हम क्या दिए हैं, रीजनिंग का सब टॉपिक प्लस स्टेटमेंट वाला सब टॉपिक, पजल का सब टॉपिक, सब टॉपिक प्लस प्रैक्टिस के लिए अलग से क्वेश्चन। एग्जाम से एक महीना पहले 20 गो हम सेट भी कराएंगे लाइव में आप सभी को, और 20 सेट में सिर्फ वो क्वेश्चन रहेगा जिस पर मेरिट बनता है, जो भीड़ एग्जाम में छोड़कर आता है, जिसको मात्र 5% बच्चे करते हैं। और एग्जाम से पहले 20 गो मॉक टेस्ट भी देंगे। ये कुछ नहीं है, हजार रुपए भी कम है बाबू। इसके अलावा वीडियो के साथ साथ, इसके अलावा साइंस का जितना भी नोट्स है बाबू, साइंस में जैसे मैंने आपको बताया था ग्रुप डी का जितना भी शिफ्ट वाइज आया है पेपर वो सारा, 18-19 का एलपी का शिफ्ट वाइज सारा क्वेश्चन, ठीक है, बायोलॉजी का सारा क्वेश्चन, हिंदी इंग्लिश दोनों में इसका सारा पीडीएफ दिया गया है, जीके का सारा पीडीएफ दिया गया है, स्टैटिक जीके वो बेस्ट है मेरा, वो बेस्ट है, उसका सारा पीडीएफ प्लस करंट अफेयर पूरा 2 साल का 3 साल का दिए पूरा अप टू डेट, ठीक है। इसके अलावा क्या बोलूं, हाँ ग्रुप में आप ऐड हो जाना। आप जैसे ही सिलेक्शन बैच लोगे ना, देखना प्राइवेट ग्रुप का लिंक दिया होगा, उसमें ऐड हो जाना। हर हफ्ते में, अभी तो नहीं, ये नया ग्रुप है, बाकी ग्रुप में तो तैयारी स्टार्ट हो चुका है एक मार्च के स्टार्टिंग से ही। इस ग्रुप में जो है 20 तारीख से आपको डेली का टारगेट दूंगा। और एक बात है भाई, मेरे बोलने पर आप मत लेना, क्योंकि मुझे ना वो बच्चा चाहिए जो मेहनत कर सके, क्योंकि 200 रुपए बहुत बड़ा बात नहीं है। नहीं भी दोगे बाबू फिर मेरा घर परिवार सब चलेगा, अच्छे से चलेगा, ठीक है। लेकिन जो मेहनत करना चाहता है, ये नहीं कि 10 दिन मेहनत करवाएं, पूरा जान डाल डालकर दिन रात पीछे पड़े हैं और 15वें दिन ठुस हो गया, भैया इतना नहीं कर पा रहे हैं, भैया शादी में जाना है, आज तबीयत खराब है, तो बाबू आप मत लेना। क्योंकि बाबू अगर हम जान डाल रहे हैं तो जितना बता रहे हैं वैसे आपको तैयारी करना है, ठीक है। जो बच्चा मेहनत करने के लिए तैयार है, जान लगा के अपना पूरा जान देने के लिए तैयार है मेरे साथ साथ, वही बच्चा ये कोर्स लेना बाबू, ठीक है। क्योंकि हम नहीं चाहते कि सब ले ले और बस ग्रुप में भीड़ बढ़े, भीड़ नहीं चाहिए। हम यूट्यूब पे ऐसे ही भीड़ भीड़ के लिए नहीं पढ़ाते हैं, वही क्वेश्चन करवाते हैं जो जिसमें मेरिट बनता है। तो भीड़ नहीं चाहिए, लेना बाबू तुम मेहनत करना तभी लेना, वरना आप एक और काम कर सकते हो, कोर्स लेकर ग्रुप में ज्वाइन मत होना, आप कोर्स पढ़ते रहना अपने हिसाब से, वो भी काफी है। एक सौ निन्यानवे क्या आपको हजार रुपए में भी कहीं नहीं मिलेगा, जो कंटेंट दिए हैं, तो कंटेंट बोलते हैं जो दिया हूं मैं, ठीक है। लेकिन अगर आपको लगता है नहीं भैया लेकर आपके साथ चलेंगे, तैयारी करेंगे, तो मेहनत में अगर जान है बाबू तभी ग्रुप ज्वाइन करना, ठीक है। चलो।